हेलो नमस्ते, आप सभी लोगों का चैनल में स्वागत है। जैसे कि आपको पता है, Jac Board 2021 का 10वीं क्लास विज्ञान जो Top 100 क्वेश्चन का सीरीज चल रहा है, ये Part 2 है जो केमिस्ट्री से रिलेटेड है। ठीक है, ये एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन है। अगर आप अभी तक Part 1 को नहीं देखे हैं तो नीचे इसका लिंक दिया हुआ है, आप Part 1 को देख लीजिए। और ये Part 2 है जो Top 100 क्वेश्चन का कलेक्शन है, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो एग्जाम में काफी हेल्प करेगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 26 को ध्यान से पढ़िए। सिरका में कौन सा अम्ल होता है? सिरका में जो विनेगर होता है कौन सा अम्ल होता है? एसिडिक अम्ल, एसिटिक लिखा हुआ है, एसिटिक अम्ल, सल्फ्यूरिक अम्ल, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल जो HCl होता है, या कार्बोजाइलिक अम्ल। इसका जो सही आंसर होगा वो होगा एसिटिक अम्ल। ठीक है, विनेगर में एसिटिक अम्ल पाया जाता है। फलों के रस में भी एसिटिक अम्ल पाया जाता है, फलों के रसों में भी एसिटिक अम्ल पाया जाता है। ठीक है, 26 का सही आंसर हो जाएगा ए, एसिटिक अम्ल। 27 को ध्यान से पढ़िए। संतरा में कौन सा अम्ल उपस्थित होता है? कार्बोजाइलिक अम्ल, सल्फ्यूरिक अम्ल, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल या साइट्रिक अम्ल। 27 का जो सही आंसर हो जाएगा संतरा में जो खट्टे फलों में साइट्रिक अम्ल पाया जाता है। ठीक है, खट्टे फलों में साइट्रिक अम्ल पाया जाता है, जैसे संतरा हो गया, आंवला हो गया। तो 27 का जो सही आंसर हो जाएगा डी हो जाएगा। 28 को ध्यान से पढ़िए। 28 में लिखा हुआ है टमाटरों में कौन सा अम्ल उपस्थित रहता है? टमाटरों में कार्बोजाइलिक अम्ल, ऑक्जेलिक अम्ल, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल या साइट्रिक अम्ल। 28 का सही आंसर हो जाएगा ऑक्जेलिक अम्ल। 28 का सही आंसर हो जाएगा ऑक्जेलिक अम्ल। ठीक है, टमाटरों में पाया जाता है। 29 को ध्यान से पढ़िए। 29 में लिखा हुआ है नींबू का रस होता है, अम्लीय होता है, क्षारीय होता है, लवणिक होता है या तटस्थ होता है। नींबू का रस होता है अम्लीय। ठीक है, नींबू का रस होता है अम्लीय और नींबू में साइट्रिक एसिड पाया जाता है। ठीक है, 30 को ध्यान से पढ़िए। क्वेश्चन नंबर 30 में लिखा हुआ है एक विलयन लाल लिटमस को नीला कर देता है। विलयन का पीएच मान होगा 7 से कम होगा, 7 से अधिक होगा, 7 के बराबर होगा या इनमें से कोई कोई नहीं। देखिए 7 से कम नहीं होगा, ठीक है, ये तो 7 से कम नहीं होगा, 7 से अधिक, हाँ क्षारीय होता है। जो क्षार होता है वो लाल लिटमस को नीला कर देता है तथा मिथाइल ऑरेंज को पीला कर देता है। ठीक है, 7 से अधिक सही आंसर होगा, 7 से अधिक। तो 31 को ध्यान से पढ़िए। पीएच स्केल का परास होता है 1 से 7, 7 से 14, 1 से 14, 14 से 28। इसका जो सही आंसर होगा 1 से 14। ठीक है, एक से चौदह तक पीएच स्केल का परास होता है एक से चौदह। थर्टी टू को ध्यान से पढ़िए। दो अम्लों ए और बी के पीएच क्रमश एक और चार है, कौन सा अम्ल अधिक शक्तिशाली है? ए होगा, बी, सी में लिखा हुआ है ए और बी दोनों बराबर या डेटा अपर्याप्त है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो ए होगा, ठीक है। दो अम्लों ए और बी के पीएच क्रमश एक और चार है, तो एक का अधिक शक्तिशाली है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री को ध्यान से पढ़िए। क्षारीय विलयन का पीएच मान होता है, जो क्षारीय होता है, ठीक है, तो सात से कम ये अम्लीय होता है, सात से कम, सात से अधिक ये क्षारीय होता है, अल्कालिक होता है क्षारीय सात से अधिक, ठीक है, सात के बराबर उदासीन होता है, तो इसका जो सही आंसर होगा बी हो जाएगा, सात से अधिक क्षारीय होता है। NaOH सोडियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है, NaOH सोडियम हाइड्रोक्साइड जिसे कास्टिक सोडा कहते हैं, पीएच मान क्या है? सात से कम नहीं, सात से कम नहीं होगा, सात से अधिक, हाँ सात से अधिक होगा, ये क्षारीय होता है, ठीक है। NaOH sodium hydroxide caustic soda कहते हैं, ये सात से अधिक होगा, मोर देन सेवन होगा। थर्टी फाइव को ध्यान से पढ़िए। एसिटिक अम्ल का सूत्र है, एसिटिक अम्ल H two S O four sulphuric acid, H two S O four जो होता है वो होता है सल्फ्यूरिक एसिड, ठीक है, तो ये नहीं होगा। H C L hydrochloric acid ये नहीं होगा। C H three C O O H ये सही आंसर होगा। एसिटिक अम्ल का जो सूत्र होता है C H three C O O H, ठीक है। थर्टी सिक्स को ध्यान से पढ़िए। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स में दिया हुआ है निम्न समीकरण में लुप्त पद क्या है। आप समीकरण को ध्यान से पढ़िएगा, ठीक है, ये जो समीकरण दिया हुआ है ध्यान से पढ़िएगा। इसका जो सही आंसर हो जाएगा सी ओ कार्बन मोनोऑक्साइड नहीं होगा, ठीक है, इसका जो सही आंसर हो जाएगा एच टू ओ वाटर हो जाएगा, ठीक है, H two O, H two O जल होता है, ठीक है। तो थर्टी सिक्स का जो सही आंसर होगा एच टू ओ। तो थर्टी सेवन को ध्यान से पढ़िए। थर्टी सेवन में लिखा हुआ है एच सी एल और जिंक धातु की अभिक्रिया में निकलने वाली गैस है। एच सी एल हाइड्रोक्लोरिक एसिड और जिंक धातु की अभिक्रिया में निकलने वाली गैस है सी एल टू, ए नहीं होगा, ठीक है। तो थर्टी सेवन का जो सही आंसर हो जाएगा एच टू हाइड्रोजन होगा, एच टू, ठीक है। देखिए H two S O four, H two S O four sulphuric acid plus zinc, ठीक है, इससे क्या होता है ना, जिंक सल्फेट होता है, zinc sulphate S Z N S O four plus H two, H two निकलता है, ठीक है। H two S O four plus zinc, H two S O four होता है सल्फ्यूरिक एसिड और जिंक जो अभिक्रिया होता है जी जिंक सल्फेट होता है, Z N S O four और एच टू निकलता है, ठीक है। तो 38 को ध्यान से पढ़िए, 38 को, 37 का जो सही आंसर होगा एच टू हो जाएगा, ठीक है, हाइड्रोजन। अब 38 को ध्यान से पढ़िए, चूने के जल में सी ओ टू मिलाने से चूने के जल का रंग हो जाता है, क्या होगा? काला होगा, नीला होगा, दूधिया होगा या लाल होगा? दूधिया हो जाएगा, सी ओ टू कार्बन डाइऑक्साइड होता है, ठीक है। तो 38 का जो सही आंसर हो जाएगा सी। 39 को ध्यान से पढ़िए, 39 में लिखा हुआ है S O two, S O two sulphu-, sulphur dioxide होता है, ठीक है। S O two sulphur dioxide के संपर्क में K two C R two O seven, इसे कहते हैं पोटेशियम डाइक्रोमेट, ठीक है, इसे कहते हैं पोटेशियम डाइक्रोमेट, और एस ओ टू को कहते हैं सल्फर डाइऑक्साइड, ठीक है। रंग हो जाता है, कैसा हो जाता है? लाल होता है, पीला, नीला या हरा। इसका जो सही आंसर हो जाएगा 39 का हरा हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 40 को ध्यान से पढ़िए, वह धातु जो अम्ल एवं क्षारक दोनों के साथ अभिक्रिया कर H2 gas बनाता है। H2 मतलब हाइड्रोजन होता है, ठीक है, कॉपर होगा, जिंक होगा, मैग्नीज होगा या फेरस होगा। इसका जो सही आंसर हो जाएगा जिंक होगा, ठीक है। मैं फिर से डिस्कस कर लेता हूं। देखिए H two S O four, H two S O four plus zinc, ठीक है, क्या होता है ना, जिंक सल्फेट होता है, Z N S O four plus H two, H two निकलता है, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा फोर्टी, फोर्टी का वो होगा जिंक, ठीक है। तो 41 को ध्यान से पढ़िए, 41 में लिखा हुआ है निम्न समीकरण में कौन अपचायक के रूप में कार्य करता है। ये जो समीकरण दिया हुआ है आप समीकरण को ध्यान से पढ़िएगा, ठीक है। इसको क्या कहते हैं, इसको पोटेशियम डाइक्रोमेट कहते हैं, ठीक है। तो 41 का जो सही आंसर हो जाएगा बी होगा, एस ओ टू। 41 का सही आंसर होगा S O two sulphur dioxide, sulphur dioxide, ठीक है। 42 को ध्यान से पढ़िए, एस ओ टू गैस जल में है, S O two, S O two sulphur dioxide gas जल में है, निम्न विलय, उच्च विलय, मध्य विलय या डेटा अपर्याप्त है। इसका जो सही आंसर हो जाएगा 42 का वो उच्च विलय होगा, ठीक है। S O two sulphur dioxide उच्च विलय होगा। 43 को ध्यान से पढ़िए, 43 को ध्यान से पढ़िए, लिखा हुआ है C O two gas, carbon dioxide gas भीगा हुआ नीला लिटमस को परिवर्तित करता है, लाल में, पीला में, हरा में या नीला में। 43 का जो सही आंसर हो जाएगा लाल हो जाएगा, ठीक है, 43 का लाल हो जाएगा। 44 को ध्यान से पढ़िए, किसके साथ अभिक्रिया कर H two S O four sulphuric acid, ठीक है, हाइड्रोजन गैस बनाता है, कॉपर, फेरस, जस्ता या कार्बन। इसका जो सही आंसर हो जाएगा सी हो जाएगा जस्ता, ठीक है। 44, 44 का जो सही आंसर हो जाएगा जिंक हो जाएगा, जस्ता, ठीक है, जट एन लिखते हैं। 45 को ध्यान से पढ़िए, 45 में लिखा हुआ है एस ओ टू, कैसे एकत्र की जाती है? वायु को नीचे की ओर विस्थापित कर, या वायु को ऊपर की ओर विस्थापित कर, या वायु की अनुपस्थिति में, या उपरोक्त सभी। इसका जो सही आंसर होगा वो होगा वायु को ऊपर की ओर विस्थापित कर, ठीक है, बी हो जाएगा, वायु को ऊपर की ओर विस्थापित कर, आंसर बी हो जाएगा, ठीक है। 45 का बी हो जाएगा। 46 को ध्यान से पढ़िए। 46 में लिखा हुआ है किसे गर्म करने पर SO2 गैस उत्पन्न होती है। SO2 gas, SO2 sulphur dioxide, ठीक है, SO2 sulphur dioxide होता है। ऑप्शन को ध्यान से पढ़िएगा 46 में इसका जो सही आंसर हो जाएगा सी हो जाएगा, ठीक है। किसे गर्म करने पर SO2, SO2 sulphur dioxide, ठीक है। तो 47 को ध्यान से पढ़िए। 47 में दिया हुआ है जिंक सल्फेट के विलयन में तांबे का एक टुकड़ा डालने पर क्या होता है? जिंक सल्फेट में, ठीक है, O2 बाहर निकलता है, CO बाहर निकलता है, कोई अभिक्रिया नहीं होती या डेटा अपर्याप्त है। 47 का जो सही आंसर हो जाएगा कोई अभिक्रिया नहीं होता है, ठीक है, सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 48 को ध्यान से पढ़िए। क्वेश्चन नंबर 48 में दिया हुआ है SO2 sulphur dioxide जल में घुलकर क्या बनाता है? हाइड्रोक्लोरिक अम्ल या सल्फ्यूरिक अम्ल या सल्फ्यूरस अम्ल या कार्बोक्सिलिक अम्ल। इसका जो सही आंसर हो जाएगा सल्फ्यूरस अम्ल हो जाएगा, ठीक है, सी हो जाएगा। 49 को ध्यान से पढ़िए। एसिटिक अम्ल का रंग होता है लाल होता है, हरा होता है, पीला होता है या रंगहीन होता है। 49 का जो सही आंसर हो जाएगा वो रंगहीन होगा, ठीक है, एसिटिक अम्ल। एसिटिक अम्ल क्या होता है? एसिटिक अम्ल C H three C O O H, C O O H होता है, ठीक है, एसिटिक अम्ल। अब 50 को ध्यान से पढ़िए। 50 में दिया हुआ है एसिटिक अम्ल की गंध होती है। एसिटिक अम्ल नींबू का गंध, केले का गंध, तीक्ष्ण गंध, इनमें से कोई नहीं, सी हो जाएगा इसका जो सही आंसर होगा सी, तीक्ष्ण गंध, ठीक है। तो वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हम जो भी वीडियो डालेंगे वो आप ही तक पहुंचेगा और आप ही को फायदा मिलेगा। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।